अब सभी का स्वागाते मेरे यूट्यूब चैनल पर और बेसिकली आज आमड़ा आखरी दिन है यहाप पूरी पर अगर मैं अभी इसी होटेल के टेरिस्ट पर हूँ और यहाँ से बिल्कुल मेरे सामने ही पूरी का समुंदर दिख रहा है मुझे आप सभी को दिखाता हूँ कितने अच्छी तरह से दिखेगा यह तो मुझे मालूम नहीं लेकिन मुझे यह व्यूव बहुत ही अच्छा लग रहा है इसलिए आप सभी को दिखाता हूँ देखिए बिल्कुल सामने समुंदर है और अभी हम लोग जाएंगे सिधा मंदिर को जगर्नत मंदिर थोड़ा सा घूमने के लिए क्योंकि कल शाम को मैं जब गया था तब मैंने तो अंदर नहीं जा सका और यहां से सिधा दिखेगा वह जो जो सिधा दिख रहे है एक बड़ा सा मंदिर वह है जगर्नत मंदिर अभी हम पर जाएंगे और यहां के हालत आप लोग देख लीज एक बर अगर जितना मैं दिखा सकूंगा उतना कोशिश करूंगा अप सभी को यह जो पेड दिख रहे है यह सब नाडियल पेर है सब फनी जब आये तो साइक्रोन फोनी उस टाइम पे इसकी हालात इस तरह से हो गए है यह पे एक भी पेर मतलब नाडियल के जो पेर होता है एक भी अभी तक मतलब जो छोटा वाला है बहुत तो जिन्दा है बाकी सब तो हालात बहुत ही खड़ाब है मुझे आगे भी सब दि दिखाता हूँ अगर ध्यान से देखा होगा तो मैं फिर से दिखाता हूँ आगे जाके तूट चुका है पुड़ा जो सामने बाले थे सभी के हालात एक जैसे हो गए है दूर दूर तक आप लोग देखिए जो पहले वाले सब की हालात एक जैसे है इसी के उपर से गय थे और वह जो सामने बाले बिल्डिंग दिख रहा है वह भी सब की हालात सेम होए यह नारियल पेर भी और उधर भी तो अभी हम जाएंगे सिधा मंदिर को और मंदिर के अंदर तो कैमेरा एल आउट नहीं है तो इसलिए मैं सिर्फ देखने के लिए जाओंगा और वहां पे ज देना है घर भाले के लिए और परशी के लिए तो चलिए चलते है जितना होसा के दिखाने के कोईश करूंगा और रौत की तैयारी कितने हुई है वह भी दिखाऊंगा और आज उतनी अच्छे तरह से व्लोग नहीं हो सकते है क्योंकि बारिश हो सकते हिया पे धूप तो द पहोंरा मुच्छे नहां करता हिज हुआ के लिखाँ है कही राले का मुच्छी का के लिखाएंगा कि व्लोग नहीं होबदाने की दिखायक है र Country 7개 आट और अभी मैं हूँ गरिपड़त एक्सप्रेस पे अभी घर लोट रहा हूँ रात के 10 बजे ट्रेन बहुत ही लेट है क्योंकि बहुत ही बारिश हो रहा है आज दे थी त्रा और दे थ्री में मतलब इतना बारिश हुआ कि बाहर तो निकल नहीं सका लेकिन सुबा जब निकला था तो उस टाइम पे वहाँ पे बहुत सारे क्राउड मुझूद थे मतलब बहुत सारे लोग भूमने के लिए आये हैं क्योंकि चार तरीक को रहती आत्रा है इसलिए और हम लोग तो उससे पहले निकल रहे हैं और बहुत क्राउड थे और बहुत ही मतलब शांदर तरीके से जो वहाँ के पुलिस है वो कबलिक को कांट्रोल कर रहे थे वहाँ पे और वहां से लौटने के बाद ना आया और उसके बाद हम लोगों ने आज पानी के लेच बहुत था और उसके बाद जब खाना खाने के लिए तेरा फ़र्वन जो वहां के रिस्टुएन्ट था वहाँ पे गये थे बहुत ही अच जुड़ा ये इसी प्वज़े से बहा का सारे मार्केट बंग था और फिराल तो अभी हम लोग ट्रेन पर बैटे हैं कब छोटे गा इसकी इतिजार में बस और कुछ नहीं था पूरा दिन का शिरूर इसी तरह से बीद गये थे कब मालूम नहीं परा चलिए बाहर से आपको इ 120 रूपीज था सिर्फ खाना नहीं मिलेगा फिलाल तो मैं अभी बाहर जाके आप लोग इस स्टेशन का हालात दिखाता हूँ ये सेंट्रल मतलब सेंट्रल गौब्मेंट के अंदर है इसलिए इसको बहुत अच्छी तरह से मेंटिन का लिया इन लोगों ने क्योंकि जब सा वाइफाई था गूगल का वह भी बंद है चलिए दिखाता हूँ बाकी सारे चीज मुझे कितने अच्छी तरह से आप लोग देख पा रहे हो यह मुझे मुझे मालूम नहीं है लेकिन फिलाल यह भी देख लीजे गड़ी ब्रत में यह भी दिखने को मिल रहा है कुपनी अ साइड लोड होता है उसमें यह देख लीजे यह पर और एक है इसके उपर और एक और नीचे एक और यह कंफोरड़बल जानी के लिए अलग लोकों के लिए आईए बाहर चलते है साइड दिन जो कि मैंने जिखाने के पोशिश ती पोह लिए नती छोटी तरीके से क्योंकि बहुत भाभ बढ़िशोग है इसके मैं call एख गरे रहने के लिए जितना हो से कि मैंने आप तभी को दिखाने के पोशिश की सिरे अकर ही बाभ आपि मतलत हर में converse halten सब्सक्राइब जादा से जादा कुछ दिखाने के हैं और टेंट तो बहुत ही खाली है क्यूंकि अभी कोई नहीं लॉट रहा है तिर पी हमारे जैसे कुछ लोग लॉट रहे हैं तो वीडियो को में इसे जिए के पे बाइट कर रहा हूं और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सबस्काइब कीजिए, तिल देन, आप गूद देग, बाइबाए.